नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि रासायनिक हथियार और जैविक हथियार क्या होते हैं, कितने ज़्यादा खतरनाक होते हैं। रासायनिक हथियार बोले तो Chemical Weapon और जैविक हथियार बोले तो Biological Weapon, ये कितने ज़्यादा खतरनाक होते हैं, कितने बड़े स्केल पर लोगों को मार सकते हैं और विश्व स्तर पर इनको रोकने के लिए कौन-कौन से Convention बनाए गए हैं और उसमें भारत शामिल है या नहीं है, है तो कब हुआ और उसके तहत कौन-कौन से प्रतिबंध लगाए जाते हैं। तो तमाम सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। और एक और इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू पीडीएफ कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ पर जाकर आप इस वीडियो को, इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अब पीडीएफ जो है वो आप लोग ऐसे भी टेलीग्राम पे जाकर Self Study जो है वो सर्च करेंगे तो आपको इस तरीके का एक आइकन नजर आएगा, लगभग 9900 के आसपास उसमें सब्सक्राइबर हैं, तो वहां से भी ऐसे ज्वाइन कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अमेरिका ने, अभी आपको जैसे पता है कि रूस और Ukraine के बीच में युद्ध चल रहा है, तो अमेरिका ने रूस के ऊपर आरोप लगाया है कि रूस जब Ukraine में केमिकल और Biological Weapon यूज करने की एक प्लानिंग कर रहा है। रूस ने कहा है कि ये सब झूठ है और रूस ने इससे पहले अमेरिका के ऊपर एक आरोप लगाया था कि रूस, उसने कहा था कि Ukraine के अंदर अमेरिका की जो केमिकल है और बायोलॉजिकल हथियार बनाने की प्रयोगशालाएं हैं, जिसको अमेरिका ने खारिज कर दिया था। और एक बात रूस ने ऑलरेडी बात बोली थी कि Ukraine के सैनिकों के द्वारा Chemical Weapon यूज किया जा रहा है। उसने ये बात इसलिए बोली थी क्योंकि जो ये Ukraine के जो सैनिक थे वो मास्क पहनकर लड़ाई कर रहे थे। ऑब्वियसली वो मास्क पहनकर तभी लड़ेंगे जब वहां पर कोई ना कोई Chemical Weapon या Biological Weapon यूज किया जा रहा हो। तो ये रूस ने आरोप लगाया था Ukraine के ऊपर और कहा था हम न्यूक्लियर वेपन का यूज करेंगे अगर Chemical Weapon यहाँ से यूज किया जा रहा है। क्लियर। अब थोड़ी सी एक डेफिनेशन के बारे में बात कर लेते हैं कि Chemical Weapon कहते किसको हैं। देखिए, Chemical Weapon यानी एक ऐसा केमिकल है जिसका उपयोग जहरीले गुणों के जहरीले गुणों के जानबूझकर जिसको मारने या फिर नुकसान पहुंचाने के लिए यूज किया जाता है, यानी टॉक्सिक चीजों का यूज किया जाए, टॉक्सिक एलिमेंट का यूज किया जाए किसी को मारने या फिर उसको नुकसान पहुंचाने के लिए। और इसके अंदर वो सभी चीजें आ जाते हैं, जहरीले रसायन हथियार बनाने में जो डिजाइन की गई जो युद्ध सामग्री है, जो इसको चलाने के लिए या फिर जिसमें ये हथियार के रूप में रखते हैं, जो ये हो जाते हैं हथियार हो जाते हैं, ये भी उपकरण भी इसके अंदर आ जाते हैं, इक्विपमेंट हो गए, वो सारी चीजें जो है वो रासायनिक हथियारों की परिभाषा के अंतर्गत आते हैं। क्लियर। अब ये छोटी सी डेफिनेशन के बाद चलते हैं भारत की तरफ। तो भारत ने क्या इस Chemical Weapon Convention के अंदर शामिल है? तो देखिए, Chemical Weapon Convention को लागू करने के लिए हथियार Convention अधिनियम 2000 पारित किया गया था, यानी Chemical Weapon Convention 2000 एक्ट 2000 पारित किया गया था। अब इसके तहत क्या था, इसके तहत इस 2000 एक्ट 2000 के तहत क्या था, एक national authority for chemical weapon convention इसका निर्माण किया गया था। ये निर्माण किया गया था 2005 में। देखिए ये एक्ट आया 2000 में, इस एक्ट के तहत N A N A C W C इसका निर्माण किया गया 2005 में। ये का ये क्या काम करती है, ये काम करती है भारत सरकार और OPCW के बीच में संपर्क स्थापित करने में। OPCW कौन है, organisation of organisation for the prohibition of chemical weapon, यानी ये एक और संस्था है जो CWC के अंतर्गत आती है। तो CWC के अंतर्गत आने वाली एक संस्था है OPCW, जो प्रोहिबिशन यानी प्रतिबंध लगाती है Chemical Weapons के ऊपर। तो यहां पर इस संस्था के बीच में और भारत सरकार के बीच में संपर्क स्थापित किया जाता है किसके द्वारा, NACWC के द्वारा। और ये NACW जो है वो भारत सरकार के कैबिनेट सचिवालय के तहत एक कार्यालय है। क्लियर हो गया। अभी आगे चलते हैं। देखिए विश्व स्तर पर बात करें तो विश्व स्तर पर बात करें तो देखिए बेसल बेसल रोटरडम, स्टॉकहोम और स्टॉकहोम Convention, खतरनाक रसायन और अपशिष्ट। देखिए बेसल रोटरडम और स्टॉकहोम Convention एक मल्टी लेवल जो पर्यावरण समझौता है, जो मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को खतरनाक रसायनों और कचरों से बचाने के सामान्य उद्देश्य को साझा करता है। क्लियर। एक ऑस्ट्रेलिया ग्रुप से भी करके कुछ है, यानी कि एक अनौपचारिक मंच है जिसमें ये कहा गया है कि वो ऐसी चीज़ों को ये एक्सपोर्ट नहीं होने देंगे जिनके अंदर जैविक हथियार या फिर कहें कि रासायनिक हथियारों का एक्सपोर्ट या फिर ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, तो उसको वो कम करने में उसको या फिर रोकने में हेल्प करने वाले हैं। तो ये एक ऑस्ट्रेलियन ग्रुप हो जाता है यहाँ पर। क्लियर। ये तो ये विश्व स्तर पर किए जा रहे काम हो गए यहाँ पर। अब आगे चलते हैं। देखिए रासायनिक हथियार अभिसमय यानी Convention, अभी परिचय देख लेते हैं कि इसके बारे में क्या क्या है। यह रासायनिक हथियारों पर प्रतिबंध लगाने और निर्धारित समय के भीतर जो विनाश की आवश्यकता वाली एक बहुपक्षीय संधि है। मतलब कि इसके अंदर क्या कहा गया है कि जितने भी ऐसे Chemical Weapons जो बहुत बड़े पैमाने पर विनाश कर सकते हैं उनको कम करने या एक टाइम के अंदर उनको खत्म करने के ऊपर किया गया एक Convention है। CWC की तहत जो है वो वार्ता शुरू की गई थी 1980 में। 1980 में निरस्त्रीकरण यानी कि हथियारों को नष्ट करने पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में इसकी वार्ता स्टार्ट हुई थी 1980 में। और इस Convention का जो CWC का जो है एक ड्राफ्ट तैयार किया गया था सितंबर 1992 के अंदर। बात शुरू हुई 1980 में CWC के तहत, कहाँ पर संयुक्त राष्ट्र के सम्मेलन में क्या बात हुई थी कि निरस्त्रीकरण यानी जो Chemical Weapons उनको खत्म किया जाए, और इसके ऊपर ड्राफ्ट आया 1992 के अंदर। और यहाँ पर 1993 में इसके ऊपर साइन करने के लिए इसको प्रस्तुत किया गया कि भाई कौन कौन से देश इसके अंदर शामिल होना चाहते हैं। तो भारत ने 1993 जनवरी चौदह जनवरी जो है वो 1993 को इसके ऊपर साइन कर लिए थे। पाकिस्तान जो हमारा बेटा है उसने 13 जनवरी को इसके ऊपर साइन कर लिए थे। क्लियर। और अप्रैल 1997 में ये प्रभावी हो गया था। ओके, अब यह पुराने प्रयोग, ये क्या काम करता है सीडब्ल्यूसी? देखिए, यह पुराने और प्रयोग किए जा चुके रासायनिक हथियारों को नष्ट करने का अनिवार्य बनाता है कि भाई जो पुराने हो चुके हैं, जो फिर छोड़ दिए गए हैं, उनको खत्म करिए आप। और सदस्यों को दंगा नियंत्रण एजेंट को भी स्वयं के कब्जे में घोषित करने चाहिए। 1997 में स्थापित रासायनिक हथियारों को निषेध के लिए संगठन की शर्तों को लागू करने के लिए स्थापित किया गया एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। मतलब क्या है, देखिए 1997 के अंदर 1997 के अंदर क्या था, organisation for prohibition of chemical weapon, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को बनाया जाता है। कि, किसके द्वारा? सीडब्ल्यूसी के द्वारा। सीडब्ल्यूसी के द्वारा कब बनाया जाता है इसको? 1997 के अंदर। 1993 में तो सीडब्ल्यूसी आ गया था, इसके ऊपर साइन किए गए थे, भारत ने इसके ऊपर साइन करवा दिया था। अब यहाँ पर ये अभी थोड़ी देर हम पढ़ के आए ना, ओ पी सी डब्ल्यू सी, ये O P C W C जो भारत के भारत सरकार के द्वारा, मतलब कहते हैं कि भारत सरकार से जिसका संपर्क स्थापित किया जाता है, N A C W C जो यहाँ पर इसके द्वारा संपर्क स्थापित करता है ये ओ पी सी डब्ल्यू। तो यहाँ पर जो है ये O P C W C जो है क्या है, 1997 में इसको स्थापित किया गया था सी डब्ल्यू सी के द्वारा। अब क्यों किया गया था कि यहाँ पर कुछ चीज़ें थी, कुछ नियम थे बनाए गए थे, उनको लागू करवाने के लिए इस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करनी पड़ी थी। तो भारत ने 2000 एक्ट 2000 जो मैंने आप लोगों को अभी पढ़ा है, एक्ट 2000 ये पारित किया था, जिसके तहत इसकी शर्तों को लागू किया गया था। क्लियर। अब आगे चलते हैं, इसके इसके अंदर सदस्य कितने हैं? देखिए इसके अंदर 192 राज्य सदस्य और 165 हस्ताक्षर करता है। भारत ने जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे में ही इस संधि पर हस्ताक्षर किए थे। और इसके अंदर क्या क्या प्रतिबंध है, इसके अंदर प्रतिबंध क्या क्या है? देखिए development, production, acquisition, stockpiling और इसका भंडारण, प्रतिधारण, ये सब जो है उस पर प्रतिबंध लगाता है। इवन इसका ट्रांसपोर्टेशन आप नहीं कर सकते, इनका आप यूज़ नहीं कर सकते। और सीडब्ल्यूसी द्वारा जो निषिद्ध गतिविधियों में शामिल होने के लिए अन्य जो राज्यों की सहायता करना है कि भैया आइए सीडब्ल्यूसी के अंदर शामिल होइए, और दंगा नियंत्रण उपकरणों का उपयोग युद्ध विधियों के रूप में करना है। क्लियर हुआ यहाँ पर? तो ये हो गया आपके सामने Chemical Weapon, उससे रिलेटेड Convention. अब आते हैं Biological Weapon. देखिए Biological Weapon, जैसे आपने कोरोना वायरस सुना है, जैसे कोरोना वायरस में बहुत ज़्यादा इल्ज़ाम लगता आ रहा है कि चीन ने जो है, वुहान वायरस भी कहते हैं इसको, जैसे चीन ने जो है जानबूझकर एक Biological Weapon बनाया है, जैसे कि पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था को ख़राब किया जा सके, खुद ऊपर उठ सके। तो ये उसके ऊपर इल्ज़ाम लगते आए हैं कि कोरोना को एक तरीके से Biological Weapon के तौर पर देखा जा रहा है। तो देखिए Biological Weapon वो होते हैं जिसके अंदर बैक्टीरिया, वायरस, फंगी, इनको, इनके यूज से जो है एक बहुत बड़े खतरनाक तरीके से एक हथियार को बनाना, और बहुत इसके अंदर कैपेसिटी होती है कि बड़ी संख्या के अंदर लोगों को ये मार सकता है। आपने जैसे कोरोना वायरस का देखा ही है कितनी जल्दी ये फैलता है, बहुत खतरनाक हथियार होता है, इवन ये Chemical Weapons से भी खतरनाक होता है। क्लियर। अब यहाँ पर इससे संबंधित कुछ चीज़ें जान लेते हैं। देखिए 1925 में जिनेवा प्रोटोकॉल ने युद्ध के अंदर जो जैविक हथियारों के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया था। भारत ने 1950 में इस कन्वेंशन की पुष्टि कर ली थी। इसके बाद जैविक और विषाक्त यानी कि जो जैविक हो गए बायोलॉजिकल और बैक बायोलॉजिकल और टॉक्सिक वेपन कन्वेंशन हुआ था जो 1975 में लागू हुआ था। जैविक हथियारों के विकास, वही सेम बात आती है कि उनके डेवलपमेंट, उनके प्रोडक्शन, उनके ट्रांसपोर्टेशन, उनके भंडारण, उनके अधिग्रहण प्रतिधारण पर रोक लगा दी थी। भारत ने 1974 के अंदर इसकी पुष्टि की थी। क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं। देखिए इसके बारे में अगर थोड़ी बहुत बात करें तो यहाँ पर आपके सामने डब्ल्यू एम डी, इसका मतलब है Weapons of Mass Destruction. तो ये जो कन्वेंशन है उसका काम होता है कि जितना जल्दी हो सके इन हथियारों को ख़त्म किया जाए, इनके फैलाव को रोका जाए कि कोई जो देश है जैविक हथियारों का यूज़ ना करे, उनको मनाए ना, और इनके लिए उन्होंने बहुत स्ट्रॉन्ग नॉर्म्स यानी फिर कहें कि मापदंड तैयार कर रखे हैं। अब अगर डब्ल्यू एम डी एक ऐसा हथियार है यानी Weapons of Mass Destruction एक ऐसा हथियार है जिसमें बड़े पैमाने पर मौत और विनाश की विनाश करने की क्षमता है और बहुत खतरनाक है। अब सोचो किसी ऐसे देश के हाथ में ये हथियार लग जाता है तो कितना ज़्यादा वो तबाही मचा सकता है। तो इसको रोकने के लिए इसका काम कि ये जो कन्वेंशन है वो काम करता है। अब यहाँ पर औपचारिक रूप से बैक्टीरियोलॉजी और विषाक्त हथियारों के विकास, उत्पादन, भंडारण और उनके विनाश निषेध पर यह कन्वेंशन है, इसके रूप में ये जाना जाता है। जिनेवा स्विट्जरलैंड में निरस्त्रीकरण समिति के सम्मेलन के सम्मेलन द्वारा इस कन्वेंशन पर बात की गई थी। 10 अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर पर उन्नीस सौ बहत्तर को इस पर हस्ताक्षर हुए थे। 26 मार्च 1975 को ये लागू किया गया था। इसके अंदर पक्षकार कितने थे? 183 इसके पक्षकार थे, 4 हस्ताक्षर हस्ताक्षरकर्ता इसके देश थे। भारत ने इस कन्वेंशन पर साइन किए थे। क्लियर। और इसके अंदर क्या क्या काम है, वही मैंने जैसे आप लोगों को बता दिया है, वही डेवलपमेंट हो गया, प्रोडक्शन हो गया, एक्विजिशन हो गया, ट्रांसफर हो गया, इसका भंडारण, इन सब चीज़ों को रोकना है, प्रतिबंध करना है। और जब आप बात करें कि डब्ल्यू एम डी एक पूरी श्रेणी पर प्रतिबंध लगाने वाली एक बहुपक्षीय निरस्त्रीकरण एक संधि है ये। क्लियर हो गया। तो ये तो था आज आपके सामने कि रासायनिक हथियार और जैविक हथियार क्या-क्या होते हैं, उनके ऊपर कौन-कौन से कन्वेंशन लगाए गए हैं, भारत उनके अंदर कब शामिल हुआ था। उम्मीद करता हूँ कि ये लेक्चर आप लोगों को समझ में आया होगा। तो समझ में आया तो कैसे समझा सकते हैं मुझे, लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, साथ ही साथ पीडीएफ जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिल जाएगा। फिर से बता रहा हूँ Self Study का, तो आप वहाँ पर टेलीग्राम का लिंक है तो जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं इसकी पीडीएफ को। साथ ही साथ अगर आपको वो लिंक से ओपन ना हो तो Self Study जो है आप एक काम करिए, टेलीग्राम पर टाइप करिए, आपको इस तरीके का एक आइकन नज़र आएगा, तो जिसके ऊपर लगभग 9900 के आसपास जो है वहाँ पर आपको सब्सक्राइबर मिल जाएंगे, तो वहाँ पर इसको ज्वाइन कर लीजिए। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.